साथियों मेरा स्वभाग्य है कि कार्गिल यूत्त के समय मैं सामान्य देश्वाची के रूप में अपने सहिनिकों के बीच था आज मैं फिर कर्गिल की धर्ति पर हूं तो स्वाभाविक है वो स्मृतियां मेरे मन में ताजा हो गई है मुझे आद है कि इस तरह हमारी सेनाओं ने इतनी उचाई पर इतने कठीन युद्ध आपरेशन को अंजाम दिया था मैं देश को विजय दिलाने वाले ऐसे सभी शुर्विरों को आदर पूर्वक प्रनाम करता हूं मैं इन सहीतों को नमन करता हूं जिनोंने कारगील में मात्र भूमी की रक्षा के लिए अपना सर्वोच बलिदान दिया साथ्यों कारगील में हमने केवल युद्ध नहीं जिता था हमने सत्य संयम और सामर्थ का अध्भूत परिचय दिया था आप जानते हैं भारत उस समय शांती के लिए प्रयास कर रहा था बदले में पाकिस्तान ने फिर एक बार अपना और विश्वासी चहरा दिखाया लेकिन सत्य के सामने असत्य वर आतन की हार हुई साथ्यों पाकिस्तान ने अतीत में जितने भी दुस्प्रयास किये उसे मुह की खानी पड़ी है लेकिन पाकिस्तान ने अपने इतिहास से कुछ नहीं सिखा है वो आतंगबात के सहारे प्रौक्षी वार के सहारे अपने आपको प्रासंगीक बनाए रखने का प्रयास कर रहा है लेकिन आज जब मैं उस जगह से बोल रहा हूं जहां आतंग के आखाओं को मेरी आवाज सीधे सुनाई पड़ रही है मैं आतंगबात के इन सरप्रस्तों को कहना चाहता हूं कि उनके नापाग मन सुभे कभी काम्याब नहीं होंगे आतंगबात को हमारे जावाज पूरी ताकत से कुचलेंगे दुश्मन को मुहतोर जबाब दिया जाएगा साथियों लगदाखो या फिर जम्मु किश्वीर विकास के सामने आ रही हर चुनोती को भारत परास्त करके ही रहेगा कुछी दिन बात इस पांच अगस को आटिकल 370 का अंत हुए पांच वर्ष पूरे होने जा रहा है जम्मु कश्मीर आज नए भविश्य की बात कर रहा है बड़े सपनों की बात कर रहा है जम्मु कश्मीर की पहचान जीट 20 जैसी ग्लोबल समीट की अहम बैठक करने के लिए हो रही है इंफ्रास्पेक्टर डेवलप्मेंट के साथ साथ जम्मु कश्मीर ले लजाख में तुरिजम सेक्टर भी तेजी से ग्रोग कर रहा है दसकों बार कश्मीर में सिनेमा गर खुला है साड़े तीन दसक के बार पहली बार स्री नगर में ताजिया निकला है धर्ती का हमारा स्वर्ग तेजी से शांती और सहार की दिसा में आगे बढ़ रहा है साथियों आज लद्दांख में भी विकास की नई धारा बनी है सिंकुला टनल इसके निर्मार का काम शुरू हुआ है सिंकुला टनल के जरिये लद्दांख पूरे साल हर मौसम में देश से कनेक्टेड रहेगा ये टनल लद्दांख के विकास और बहतर भविश्य के लिए नई संभावनाओं का नया रास्ता खुलेगी हम सभी को पता है कि कठोर मौसम की वजह से लद्दांख के लोगों को कितनी मुष्टिले आती है सिंकुला टनल के बनने से ये मुष्टिले भी कम होगी झाल के वे कितनी मुष्टिले भी को कितनी मुष्ग झाल कर ये ये टनल लद्दांख के लगों झाल कित ज्ज़ Kझास और बहत से ओड़गी झाल झाल